आज के हमारी रेसिपी है मावा के गुलाब जम बहुत तिक अच्छे लगते एक खोया गुलाब जम एकदम अंदर से जूसी रसीले गुलाब जम कैसे बने और जब फ्राइ करते तो बिल्कुल भी ना फटे नहीं आई तेल में इसे पिगले इसे गुलाब जम कैसे बनाने हैं बाकि सब गुलाब जम बूल जाएंगे इतनी यह स्वादिश्ट लगते हैं और बनाने में भी आसान है परफेक्ट मेजरमेंट के साथ अगर आपने गुलाब जम बनाया तो आपके गुलाब जम गैरेंटी के साथ के तो बिल्कुल भी भी बिगडेंगे देखिए कितने अ पिदा को सबसे Pहले हमेंतर के चाश्नी को शक्कर के अधर करें और इसमें इसका दुगना का पानी डालेंगे दो पानी दालेंगे पानी से एक या दो तार के बनाना नहीं होतना बस शक्कर और दोतीं मिनिट हमेंने impeah ब usability हमें पकाना हैं यह हो गया है इती सरह कप फार्टि बइम्ट हो steps है और यहां परミडियम रखेंगा वीश यहाँ पर मैंने इडाला इला festivals सुर्現在 Stephen के मैंने डाला ही पुछब सुर्ण के दाघके के स्वार्ण के दोडियेंगे तो की चलेगा लेकिन से लीरव ःम्हत uphold Steph का अभी देखिए चीनी हमें पिखल लगी है तो चीनी को अच्य से फिकलें दो तीन मिनिट के हाव लो जारेकि पगल हेगे बाद मैं से नहीं चीनी के ज़रूरत है तो टे अच्छनी पहार व्लब चुकित है पर अच्छी तरह से तो Newton Dále देती हुँ बंद और इसे हमें ढ़के साइट में रखना है अभी देखते हैं मावा की तरफ मावा कैसे बनाना है सॉफ्ट एक डम तो यहां पर मैंने लिया है 200 ग्राम मावा और यह मावा ना थोड़ा दानेदार रहता है तो इसे हमें एकदम स्मूध बनाना है तो क्या करना है हतेली की हतेली से ना ऐसे इसे रगण नहीं अच्छी तरह से ताकि उसमें जो भी दाना वगरे हो ना वह एकदम स्मूध बने बिल्कुल भी दानेदार नहीं चाहिए हमें यह मावा एकदम स्मूध होना चाहिए और यह मावा मैंने मार्केट से लाया है खोया अब घर का बनाए हो अभी ले सकते हैं तो ऐसे अच्छी तरह से हमें इसे रगड रगडना है और यह बहुत ती एकदम स्मूध ऐसे हमें खोय को बनाना है तो ध्यान रखिए चार-पाच मिनट हम इसे तरह से इसे अच्छी तरह से रगड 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 से हातों से हतल से थ्यान रखे तोड से खोया जाता हुआ कि आज वह आई बहुत इसा हम रगड रखिए हमारा घर बना है तो अभी इसमें बाइंडिंग के लिए हमें जरूरत है दो चीजों की तो इसके लिए हम लोग सबसे पहले डालेंगे कॉण फ्लॉर तो बस पहले एक चमच पॉडर डालती हूं अगर जरूरत लगी तो और थोड़ा से डालेंगे और एक चमच पे मैंने मिल्क पॉडर डाला इसे स्वाद बहुत ही अच्छा आने वाला है हलवाई वगरे मिल्क पॉडर जरूर डालते और एक पींच इतना ही हमेरा स्पेकिंग सोड़ा डालना है इससे जादा नहां डाले नहीं तो जो गुलाब जम बाल हम बनाएंगे तो पूरा चुरा चुरा हो सकता है इसके लिए बस एक चोट इसी पींच इतना ही हमें बेकिंग सोड़ा डालना है अभी यह देखे थोड़ा सा मुझे पतला लग रहा है तो इसके थोड़ा से यह देखे पतला है तो इसमें हमें थोड़ा सा कॉन्फलोर और मिलाना है तो यहाँ पे में थोड़ा सा आधा चमच जितना ही कॉन्फलोर डाल रहा है यानि टोटल हम लोग ने देड़ चमच जितना कॉन्फलोर डाला है इससे जादा की जरूरत नही लेकिन थोड़ा से मुझे लग रहा था इसलिए मैंने बस थोड़ा से हिमा और कॉर्ण फ्लोर डाला अच्छी तरह से वापस से कर लेते हैं मिक्स अच्छी तरह से मावा का मिक्षर हमारा तयार है बिल्कुल भी हातों में हो अगरे चिपक नीरा है पर्फेक्ट बना है तो इसे अभी अच्छी से गोल बना के रखेंगे अभी इसे हमें छोटे-छोटे बॉल्स बनाने हैं एक छोटा-छोटे से गुलाब जाम के बॉल बनाएंगे बिल्कुल भी कहीं से क्रैक नहीं कुछ नहीं एकदम पर्फेक्ट हमारी मावा का मिक्षर है वो बना है एकदम स्मूध दिखने में दिखी तो इसी तरह से सब मैंने बॉल बना लिए है अब बॉल हमारे रेडी है फ्राइ करने के लिए तो गैस पे मैंने कड़ाई चड़ा रखे उसमें गुलाब जम डारे अगर तेल ज्यादा गरम रहेगा तो गुलाब जम डालते ही पट सकते हैं इसके लिए ध्यान रखे तेल का टेमपरेचर बहुत ही कम होना चाहिए और बस थोड़ा थोड़ा सा ऐसे हिलाते जाए ताकि ना गुलाब जो बॉल है साओर जेगह सकते हो अज़ी तरह सीई तरह सब से फ्राइए वोजय बोल जाते हैं थोड़े फुलने लगे पहले से लगासे फुले तो फूल hone तो दीरे अब तीरे ले इसे यह और विइसे फुल जैएंगे वीकियरे बॉल इस पहले सीजहान से फुल चुके है इकदब मस क हमारे गुलाब जम के बने हैं तो इसे बार-बार अच्छ नहीं आएगा तो इसे टर्न करते रहें और अच्छी तरह से सब जगह से प्राइ करते अगर मेरी दिखाईव रेसिपी आपको अच्छे लगते तो चैनल को लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा साथी में बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि मेरी नहीं रेसिपी की नोटिफिक्शन आपको तुरंद मिल सकें गुलाब जम बॉल के देखें कलर ब देखें कि अब तरह के देखें के लिए बेगार करें तो एक दम लोपी रखना है यह देखें कि इतना जबर्दस्था है वाल का व्याव जम उनके बॉल का तो यह गुलाब जम हमारे सब फ्राइब करके तयार हो चुके हैं बिल्कुल भी कहीं पर ट्रायक नहीं आया कुछ एकदम गोल मटोल ऐसे ही है हमारे गुलब जम के बॉल बने हैं तो अभी गुलब जम के बॉल फ्राइ करके तयार है चाशनी भी एकदम गरम है अगर अगर चाशनी थंडी हो गई हो तो थोड़े इसे गरम कर लीजिए और गरम गरम चाशनी में हमें यह बॉल डालने हैं कि यह सब जो बॉल है मैं गुलाब जाम के इसमें डाल देती हूं एक दम मस्त जूसी रसीले होगे गुलाब जाम की चाशनी हमेशा गरम होनी चाहिए तब यह अच्छे से अंदर तक सोख करते हैं गुलाब जाम जाशनी को इसे ढखके हमें 3-4 गंटे के लिए साइट में रखना है तो 3-4 गंटे हो चुके हैं गुलाब जाम हमारे मस्त एकदम फूले है चाशनी भी एपजॉसी रसीले ऐसे हमारे गुलाब जाम बने हैं बहुती स्वाजिश्टा लगते हैं तो जरूर बनाए और मुझे क फंक्शन मगरे हो तो आप बना सकते हैं या त्योहर में जरूर एक बर बना के देखिए बाहर की मिलाविटी चीज़ें खाने से घर की बनी अच्छी हेल्दी टेस्टी मिठा याज बहुत ही अच्छी लगती है और बनाए और अपने फैमिली के साथ इंज्योई कीजिए